पूर पेहलू तरंग बीचु आचर्य स्थापना देविशेक दादा खाल चलना प्रश्णू देवताओ, मनुष्यो अने मुनिवना मुकुर समान शिर ताज महाराजाती राज श्रीहरी श्री उत्तम राजाना दर्बार मा सरोतम सिहासनू परविराजमान थे यहता देशे देशना चार्य वर्ण ना हरि भगतो आवता हता औने पूजानो पुषकल सामान लाविने गडपूरमा बिराज ता श्रीहरी नी वीविद प्रकारे पूजा करता हता अनंत संतो ना पार मंडलोनी भीड सततर यहा करती हती ते संतो यक्तार नी जे मावता हता अने पाचा जता पण हता गडपुर्मा ओखन उत्सव छवायलो रेतो हतो त्या विवीद प्रकान वाजिंत्रो राद दिव स्वाकता हता संत समाज श्रीहरिना गुणोंने मुक्ति वल्नवता अने प्रेम युक्त थेन गाता हता ते समय कोशल देस थी सर्वे धर्मवंची गडपुर्मा व्या हता ते सव गणा दिवस्ती श्रीहरिना वियोगी हता ते थी प्रेमातूर हता अने तेम नारदेमा गणोसने हतो जारे तेव श्रीहरिने मलिया त्यारे खूब जरुदन करियु तेमने आखोमा थी आसोनी चोड़धारा वेहवालागी त्यारे कमल लोचन श्रीहरिये अम्रूत ना जेवा मुदुर्वचन बोलीने ते सवने शांत करिया आ धर्मवंची ओने अत्यंत शुद्ध जानी ते ओद्रड धर्मनिष्ट छे अन्ने सर्वरिया एटले के सर्यू पारिन अती स्देश्ट ब्रामन छे आउँ देलमा विचारीने श्रीहरिये तेमने पोतानी पांसे राख्या अंतर यामी श्रीहरिये धर्मवंचीने समर्थ जानी आचारिय पद आप्यू अने त्यारे तेना उपरती प्रस्तन थेईने तेमज हरी भग्तोंने संतो ना सुखने माटे श्रीजी महराजे मंदीर संतो अने हरी भग्तो आ बदूज तेमने धर्मनी रक्षा करवा माटे सोपी दिदू बन्ने बईना 1-1 एम 2 पुत्रने आचार्य करी ने स्थापया श्री अयोद्या प्रस्ताद जी अने श्री रगुविर जी ने धर्ममार्ग माद्रण अने धिर गंबीर जानीने श्री हरी पोतानी इच्छा दिल माँ लावी तेमन्ने ने दतक पुत्र करिया जाते दाडे ते बन्नेनी क्यारे कुहेत न थाई आउ विचारीने देश ने मंदिरोना विभाग करीने ते बन्नेने वहेची आप्या लोब भयंकर मोटो शत्रू छे तेमा सैजे कुसंपर योच्छे अने ते कुसंप मा नित्य अधिक दिग मोह एटलेके अगनान रहे छे जेना जीव मा जारे लोब प्रवेशेशे त्यारे ते कोईनी मर्यादा रागतो न थी लोब आव अत्यन्त निलज छे लोब नाकान विनानो छे ते थी आ लोब पोताना गोत्र केता नजीक ना सबंदीनी पन खात करे छे आउ लोब नुबलवांत पनु जोईने तेने कारने परस्पर कुसंप न थाई एवा हेतु थी श्रीहरिय जग प्रसिद देश विभागना लेक करी दिदा श्रीहरिय पोते जा जगत रहेत्यां सुधी कायम रहेतेवी अनुपम मोक्षनी रित बांतियापी ते साम्बलीने मोटा राजव पन विसमेई थया प्रुत्विनो बदोपार उतारी मोक्षनो वावटो फरकाव्या बाद श्रीहरिय पोताना धाम प्रति जवानी इच्छा करी आप विचार मन माई किन कोव न जान परेवू एतको बहुत जनाई हरी जनस बोलेवू तबे दुल्लब मनुष्य देह खनू भंगूर न विलंबक छ आजरन जेस्ते जेह ताके नाशन होत कबू श्रीहरिय आ विचार मन माज करी होतो जेती कोई जानी न चाए पच्छी खूब जेहत देखाडी ने अरी भगतो प्रतिय त्यारे बोलिया हे भगतो आ मनुष्य शरीर दुल्ल बहोवा छता त्यक्षण पंगूर छे तेने पड़ता कैवाल लागती न थी जेनू जेवू आचरन पूणिय रूप के पापरू वर्तन है शे तेना फणनो क्यारे नाश थतो न थी शुद्ध धर्मने बतावनारी शिक्षापत्री मारू सरूप छे माटे तेना वचन अचल अने स्तत्य करीने मान्जो मारा शिक्षापत्री ना वचनोंने धर्मवंशी संतो अने हरी भगतो द्रड रिते समझी राखवा अने हवे पचि जेम सिक्षापत्री मा कयू छे तेम सवे प्रेम्थी वरतू अने धर्मवंशी आचारिय कहे तेम विवेक्थी सारी रिते करू जे सिक्षापत्री प्रमाने रेशे तेमारा अक्षर धाम मा आवशेच तेमा कोई संदेह न थी अवे उन सिख्ष्या पत्री आदिक सत्षास्त्रो द्वारा जे मारा वचन प्रमाने रहे एवा धर्मवन्शी द्वारा अने जे मारा मंदीर छे तेमा जे मूर्तिवो छे ते द्वारा हुँ रहे योच्छु मेरी आग्यासो मेरो सुरूपा मेरे बचन मानना अनूपा मेरे बचन में शशी अरू सुरा निशदीन तत्पर रहे हजूरा सब्त समुद्र भोमी यह सबही मम वचन में चलत ही अबही पवब्रम्मा इंद्रादिक जेसे शेश शारद नारद मूनी तेसे मारी आग्यासो मेरे बचन में शब्रम्मा इंद्रादिक जेवतावो शेश शारदा अने नारद आधिक मूनी वबदा मारी आग्यासो मेरे बचन में थेसे जी तेमनी लोकमा ख्याती थेई छे मारी आग्यामा वायू चाले छे उजेम कहू तेम सुरिय तपे छे स्थावर ने जंगम जेकाए जगत छे ते बदु रूतु प्रमाने प्रफुल्लीत थाई छे ठंडी गर्मी अने वर्षा त्रणे रूतु मारी आग्यामा दिना दिन रहे छे द्रूवादिय पाल ताराव उच्चे आकाश मार याच्छे तेमारी आग्या लोपना फई थी रात दिव स्वारमवाल त्रूजिता रहे छे अने त्य थी जिते ओमारी आग्याना नी बहार जता न थी मोरी अग्या माने सो मेरो न माने तेही माया केरो हरी जनकु सो कहत हे सबही आत्म खात न करना कबही श्री हरी स्तर्वे हरी भक्तोंने केता के जे मारी आग्या माने तेह मारा छे अने जे न माने तेह मायाना चीव छे वली केता के कोई आत्म गात तो क्यारे करो नहीं आत्म गाती महा पापी छे आउव वेदोंने पुराणों कहे छे तेमनों क्यारी मोक्ष थतो न थी तेवो तो खुब जहेरान परिशान थाई छे भगवाने जारे जरेवता लिधाहता तेवो कायम कोई रिया नथी तेशाणा हरी जनुए जानू जोए के आ मारू शरीर पण कायम नहीं रहे जे कारिय करवा हुँ आव्योच्छु ते मारू बदू कारिय पूरू थेई चुक्यू छे हवे कोई कारिय बाकीर यून थी आ लोग तथा पोग्य पदार्थ मने बधा जेर जेवा लागे छे उपर कहिया तेवा श्रीहिर ना वचन साम्बली ने उतम राजा एटलेगे दादा खाचर ओत्यन दिलगीर थे गया दर्म वन्षियो संतोने हरी भग्तो पनत्यन दिलगीर थे गया स्वतंत्र स्वच्चंद ही आप रहाई काव के वश नहीं नाथ कदाई निज दारे सोई की एतत खेवा हरी जन संत रहे जोत एवा ते समय श्रीहरी पोतानों वती महान सामर्थ्य तेस थड़े ततकाल बदावियू आने बदाना रजुने वजर समान कठण करी दिदा पची तेमने हेत्थी बोलाविने तीर जापी स्वयम चाहे ते करे तेवा श्रीहरी स्वतंत्र छे सर्वना नाथ श्रीहरी क्यारी कोईने वश्न थी अर्थात बधाज तेमने वश्च छे तेथी तेमने पोते जे दार्यु हतुतु ते ततकाल करियू सवसंतोने हरी भगतोतो देखता जरहिया मुक्त मुनी गोपाल मुनी चोई सबकु दिरज दीने उस्तोई दर्मवन्षीकु दिरज जो दीने आपने रेना हरी आथी ने तेस्तमाय मुक्तानन स्वामी अने गोपालन स्वामी आ बधु चोईयू तेथी तेमने स्तवने थीर जापी दर्मवन्षीवने पन थेरी आपीयू अन्य कहियू के आपने सवे श्रीहरी नी इच्छाने आतीन रेहू आज रिते दादा खाचने पन तीरजापी ने समझाविया अन्य कहिऊ श्रीहरी तमारी त्रिलोकी मा जीत करी छे तमारा सारा ये परिवार नु भागी अपार छे करोडो जन्म सुधी तेनु वर्णन करिये अवे तम्हे श्रीहरी ने वश वर्तो, अर्था जयम महरादने गमे छे तेम रहो। अथवा हे विरा, अवे कोई स्ट्रेष्ट तिरजवान, ग्नानवान दर्मवंशीनी मरजी प्रमाणे वरतू। हरी बगतो ये एवा धर्म वंशने अनु सरू अने तेमनी स्धेवा करवी श्रीहरी धर्म वंशना धर्मग्णानादिक सद्गुणो जेमा होई तेमा आखण दय्याद छे अने जेमा धर्म वंशना मान, काम, क्रोधा दिक दुर्गुणो होई त्यारे इता नथी एम प्रामणी कृते मानो स्वधांपधार्ती वकते श्रीहरी अनन्द प्रकानो प्रम पाढ सामर्थे देखाडियो हतु त्यारे मोटा मोटा परम चतु रनन्द देवता विवान मा ब्यसिने उपराकाश मा आवियाच छे अने कृते वाजिंत्र वगाडिया मुक्ती जैजी कार बोलीने श्रीहिनो यशोगान करवा लग्या ते देवताव के सर्मिस्री चंदन अनन्द प्रकान पुषकर पुषपोल आविया हता अने आनन्द मा आवि श्रीहिना उपरते नी वारम वार रुष्टी करवा लग्या करुणानी धान श्रीहरी अद्भूत दिव्य विमान मा विराज्या अने देवतावने दर्शन देता देता अक्षर धाम तरप चाल्या ते समय स्वर्गादिक देवना लोक मा चारे बाजू अनन्त ने अपार आनन्द उच्षव व्यापी गयो पण पुलोक मा संतोने हरी भग्तोने अत्यंत दुख थेयो अने ते दुखनों पार न रहियो श्रीहरी रीत अलोकीक छे तेने कुब बुद्धी मनुष समझी शक्ता न थी पण जेने श्रीहरी माँ प्रेयम छे तेने त्वावी लीला देखिने अत्यंत आश्चरिय थाई छे अई गड़ पूर्मा श्रीहरी आलोकने रीते अंतर ध्यान लीला देखाडी अने दिव्य विमान लेएने आवेला अक्षर मुक्तोना समदाईनी साथे श्रीहरी दिव्य रूप दरीने स्तवने दर्शन देता थका गया अने त्या अक्षर धाम ना मत्यमा अनुपम दिव्य स्निहासन उपर बिराचिया ते अक्षर दाम मा अनन्त पार मुनी वनी श्रीहरी नी पासे सभा भराईने बेठी सच्चिदानन स्वमी पणती उमंग थी त्या मुक्तो नी संगे छुपाईने बेठा त्यां दाम्मा सची दानन स्वामी ने देखी ने श्रीहरी तेमना उपर एकदम खीजैने डारो दिदो अन्य कहियू के मुनिवर तम्हे अत्यारे जी तमारा देहमा पालचा जाओ जो अमारू वचंतमे नही मानो तो तमारे अनंत काल सुधिया पार दुख भगव उपर शे पची जारे सची दानन स्वामी देहमा जवात यार थेया त्यारे श्रीहरी पोते जर्पान करीने ते प्रसादीनू जर तेमने पायू पच्छी स्वामी तत्कार पोतान श्रीमा पाच्छा आविया अने पोते नज़रे देखिली वाद दिएलमे तयार उष्च चिदानन स्वामी ए सव आगळ कही ग्रन्थकार आधारनन स्वामी कहे छे यह में आके देखिली आ वाद अहीं कही छे माटे सुग्ण जनो तेने साची करीने मांजो पची सवय परस्पर विचार करियो अने श्रीहर्ना तिरो धान पची बार माना दिवसे जमनवार नो खणुसार उत्सव करियो श्रीहर्ना दतक पूत्र श्रीयो योध्या प्रसाद जे अने श्री रगुवीर जीबननी ये शश्री हता तेमने सारा पकवान करावीने सव संतो, वीपरो अने अने करी भक्तने सारी रिते जमाडिया आ निमी ते ब्रामनों ने पार दान आप्या आ प्रमाने श्रीहरीनु कारज करियू ते कार जेवू जगत प्रसिद थयू के दुन्या माओ कोई बिजो दान आपनारो न देखायो जे लोको आविया हता ते स्तवने जमाडिया हता गणी जातना शाक बनाविया हता एक हजजार भार एक बरेटले डोड किलो वजन एवा एक हजजार बाल जेटली तो खांड वापनी न नेक प्रकार ना पकवान बनाविया हता आपना सत्संग न आचारिय महा प्रतापी केहवाया दुन्या मा बिजाजी आचारियो छे तेमा कोई आटला प्रतापी न हता जेना आपार भाग्य होएते वा समझू मनुषय ज आश्रीहरी ना सुरूपत था महमाने समझी शके छे सुर्योदे थवा छताजे ने द्याखातू न होएते तो आंधलो गणाई तेम श्रीहरी अपार सामर्थ देखाडियो छताजे तेमने न समझी शके ते अगनान ओवाथी आंधलो गणाई जिनके भव अंत आवही तेही होत सतसंग भव के अंत आये बिन टरतन तेही कुसंग सतसंग जेही होत हे तिनके भाग्य पार और अभागी ही देखना दन होय कोटी भंडार जेने संसार नो छेडू आवानो थाई तेने जी सतसंग थाई छे संसार नो अंत आवही ना जिवने कुसंग टलतो ज न थी जेने सतसंग थयो छे तेना तो अपार भाग्य छे अने ते सिवाईना लोको पासे करोडोनी संख्यामा धन बंडार बरियो होई छता ते अभाग्याज छे तेम जानू विक्रम सवन्त डार्सो श्यास्तिना जेठ सुधी दश्मीनी ती थिये जारे मध्याहन समे थेयो त्यारे अभिनाशियेवा श्रीहरीये आ भूमीनो त्याग करियो हतो आ मनुष्य लिला पण श्रीहरीनू एक चरीत्र छे एम समझू त्यमनी आ अलोकी क्रीत एतो असुरूने मोह पमाडवा माटे नीच छे पचे धर्मवंशी, संतो अने हरिभक्तो त्या बद्धा गणा पेला थया हता त्यारे श्री गोपिनाजी महरादना मंदिरमा एक अध्यन्त महत्वपुन सार बूच सभा पराणी मुक्तानन स्वामी, गोपालान स्वामी, नित्यानन स्वामी, अने ब्रह्मानन स्वामी इत्यादी स्रेष्ट ने सव थियती समर्थ एवा मोटेरा सद्गुरुवत्या हाजर हता ते स्रेष्ट संतोमा पण मुक्तानन स्वामी मोटेरा छे यम समझीने उत्तम राजाये तेमनी आगल श्रीहरीना चरित्रुनी वाद पुछी सवसंतो येम कहे छे कि जन्मने मरणनु दूख गणूँ छे त्यमज आध्यात्मीक, आधी भौतीक, अने आधी देवीक ये त्रण प्रकाना ताप पन सवती अधिक छे छता ते बदाज दूखोने संतापोनी शांती तो श्रीहरी चरित्र थी थाई छे तीन कर्म तीन ताप तेही जन्म मरण जो दूख हरी चरित करत पान ही अंतर होत ही सुख परिक्षितकूज ब दूखही आये अती बड़ जोर शुक मुनीवर पायो तबे हरी चरित्र रस घोर काईक, वाचिक अन्य मानस त्रण प्रकाना कर्म तथा उपरक यात्य त्रण प्रकाना ताप अन्य जन्म मरण दूख आ बदो श्री हरी चरित्र रूपी अम्रूत नूँ पान करवा थी नष्ट थाई छे अन्य अंतर माती सुख थाई छे जारे परिक्षित राजा ने अत्यांत दूख आवी पड़ियो त्यारे श्री शुक देव जिये श्री हरी चरित्र रूपी अती श्रेश्ट रस पायो हतो तेथी परिक्षिते मायक विशी सुख नारस ने दुखरूप जोयो एटले ते सर्वे रस तजी दिदो अन्य श्री हरी चरित्र माँ चीतने परोव्यू अन्य ते पचिते अने शरी नो त्याग करियो ये वाद जगत्मा प्रसिद्ध थै आरिते परिक्षित राजा कथा सांबल वाथी युगो सुधिनू अविचल मोक्ष पद पाम्या माटे हवे मने आप प्रगड श्री हरी ना चरित्र नी वाद कहो श्री मुक्तानन स्वामिय ती महान संथ हता श्री हरी ना तीरो धान पच्छी तेमना चरित्र कहवाने माटे डोड मास सुधि तेमने पोतानो देहराख्यो हतो मुक्तानन स्वामिय श्री उत्तम राजानी सामे चोयू तेमने श्री हरी चरित्र संबलावा माटेना सत्पातर गणिया पच्छी तेवों श्रीहरी ना चरीत्र रुपी अम्रोत रसनों पान करावा लाग्या अर्थात श्रीहरी चरीत्र केहवा लाग्या अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और शेर करना मत भूलिए सब्सक्राइब करें सर्दार कथा चैनल को और बेल आइकोन पर क्लिक करना मत भूलिए लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए